Hello friends, welcome back to the tech SabKuch channel. दोस्तों flipkart पर बिग सेविंग डे sale 18 दिसंबर से स्टार्ट होने वाली है, जो कि 22 दिसंबर तक चलेगी। इस sale में क्या कुछ ऑफर मिलेंगे सब कुछ रिवील हो गया है। वहीं अगर आप एक नया स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो आपके बजट में कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा जिसको कि आप इस sale में डिस्काउंट के साथ में खरीद सकते हैं, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को एंड तक जरूर से देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं इस sale में मिलने वाले बैंक ऑफर की। दोस्तों इस sale में आपको एसबीआई के क्रेडिट कार्ड और ईएमआई ट्रांजैक्शन पर 10% का डिस्काउंट दिया जाएगा, जिसमें कि मैक्सिमम पंद्रह सौ रुपए तक का डिस्काउंट होगा। वहीं डेबिट कार्ड से कोई भी ऑफर नहीं मिलने वाला। ना बात कर लेते हैं सबसे पहले स्मार्टफोन की, तो वो है poco x3। इस sale में poco x3 सोलह हजार रुपए की कीमत में मिल जाता है। वैसे इस फोन की कीमत सत्रह हजार रुपए है। अगर आप एसबीआई के क्रेडिट कार्ड से बाय करते हैं तो टेन परसेंट का डिस्काउंट भी इस फोन पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद में ये फोन पंद्रह हजार की कीमत में एक best value for money smartphone रहेगा, जिसको कि आप देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों रियलमी सिक्स मिलता है, जो कि तेरह हजार रुपए में मिल जाता है। इस पर भी कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ये फोन बारह हजार की कीमत में मिल जाएगा, जिसमें कि six plus sixty four G B variant मिलेगा, तो इसको भी आप देख सकते हैं। बट वहीं ये फोन काफी पुराना भी हो गया है। इसी के साथ में रियलमी नार्जो ट्वेंटी प्रो मिल रहा है चौदह हजार रुपए की कीमत में। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में इस फोन की कीमत तेरह हजार रुपए तक हो जाएगी, जिसमें सिक्सटी फाइव वोट की fast charging, Helio G ninety five chipset जैसे फीचर मिल जाते हैं। तो ये काफी बेस्ट फोन है, इसको भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों पोको एम टू प्रो तेरह हजार रुपए में मिल जाता है, जिस पर कि एसबीआई के कार्ड से एक हजार रुपए तक का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो बारह हजार की कीमत में ये काफी बेस्ट स्मार्टफोन है, इसको भी आप देख सकते हैं। और इसी के साथ में Poco M two six plus sixty four GB variant वैसे तो ग्यारह हजार रुपए में मिलता है, बट अब ये फोन सिर्फ दस हजार रुपए में मिल जाता है, जिस पर कि कार्ड ऑफर लगाने के बाद में सिर्फ नौ हजार रुपए का मिलेगा। तो दस हजार के अंदर में ये बेस्ट डील रहेगी। अगर आप इस बजट में कोई स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो इसको आप जरूर से ले सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर आप नॉन चाइनीज स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, सैमसंग गैलेक्सी एफ फोर्टी वन साढ़े पंद्रह हजार रुपए में मिल जाता है, जिस पर कि कार्ड ऑफर लगाने के बाद में चौदह हजार रुपए के आसपास ये मिलेगा। तो अगर आप इस बजट में नॉन चाइनीज स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो इसको आप देख सकते हैं। Next Poco C three smartphone three plus thirty two GB variant सात हजार रुपए में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में इस फोन की कीमत छह हजार रुपए तक हो जाएगी। तो अगर आप इस बजट में अपने पेरेंट्स के लिए या फैमिली में किसी मेंबर के लिए कोई फोन लेना चाहते हैं तो इसके इसमें एड्स वगैरह भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये काफी अच्छा एक्सपीरियंस देगा आपको, इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों रियलमी सी फिफ्टीन मिल रहा है, जो कि क्वालकॉम और मीडियाटेक दोनों प्रोसेसर के साथ में आएगा साढ़े नौ हजार रुपए की कीमत में, जो कि सच में काफी सरप्राइजिंग है, क्योंकि कुछ टाइम पहले इस फोन की कीमत सिर्फ नौ हजार रुपए रखी गई थी, बट अब इनकी कीमत को बढ़ाकर साढ़े नौ हजार रुपए कर दिया गया है, जो कि अभी भी बिल्कुल भी लेने लायक नहीं है। इस बजट में आपको काफी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन मिल जाएंगे, जैसे कि पोको एम टू, वो आप ले सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आईफोन टेन आर चालीस हजार रुपए की कीमत में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में सैंतीस हजार रुपए तक आपको ये मिल जाएगा। इस बजट में काफी अच्छा फोन है, जिस पर कि आप गेमिंग वगैरह भी स्मूथली कर पाएंगे। तो अगर आप एप्पल इकोसिस्टम।
में जाना चाहते हैं तो ये काफी अच्छी डील है, इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट हमें ओप्पो ए थर्टी वन ग्यारह हजार रुपए की कीमत में मिल जाता है और साथ में Redmi 9i आठ हजार तीन सौ रुपए में मिल जाता है। दोनों ही फोन को आप इग्नोर करो, बिल्कुल भी लेने लायक नहीं है। नेक्स्ट है पोको एक्स टू पंद्रह हजार रुपए की कीमत में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ये फोन चौदह हजार रुपए तक आपको मिल जाएगा। तो ये फोन तो काफी अच्छा है, बट मैं कहूंगा कि आप इसकी जगह पर पोको एक्स थ्री ही ले, जो कि नया भी है और इससे बेस्ट भी है। नेक्स्ट है ओप्पो रेनो टू एफ छह जीबी रैम के साथ में दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज मिल जाती है। सोलह हजार रुपए की कीमत में कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ये फोन पंद्रह हजार रुपए तक आपको मिल जाएगा। तो काफी अच्छा फोन रहने वाला है। अगर आपको in display fingerprint scanner, bezel less display और ज्यादा स्टोरेज चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं, बट इस पर आप गेमिंग वगैरह इतना अच्छे से नहीं कर पाएंगे। बाकी डेली टास्क वगैरह के लिए काफी अच्छा फोन रहने वाला है। नेक्स्ट इसी के साथ में ओप्पो एफ फिफ्टीन मिल जाता है, जो कि कार्ड ऑफर लगाने के बाद में बारह हजार रुपए तक मिल जाएगा। तो इसमें भी आपको बिग स्टोरेज मिल जाती है। ये भी इतना ज्यादा रिकमेंडेड नहीं है, इसको भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों मोटोरोला वन फ्यूजन प्लस साढ़े सोलह हजार रुपए में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ये फोन भी आपको पंद्रह हजार रुपए के आसपास मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छा फोन रहने वाला है। Close to stock Android experience आपको मिलेगा और मोटो के जेस्चर भी इसमें आपको मिल जाते हैं, तो इसको भी आप ले सकते हैं। और इसी के साथ में मोटो जी नाइन मिल रहा है दस हजार की कीमत में, इसको आप इग्नोर कर दो। नेक्स्ट इन्फिनिक्स नोट सेवन मिल जाता है दस हजार की कीमत में। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ये फोन नौ हजार रुपए तक की कीमत में मिल जाएगा। तो अगर आपको एक बड़ी बैटरी बड़ी डिस्प्ले वाला फोन चाहिए, इसको आप ले सकते हैं, बट वहीं इस प्राइस में आपको सिर्फ एच डी प्लस डिस्प्ले ही मिलेगी। और इसी के साथ में Gionee Max two plus thirty two G B साढ़े पाँच हजार रुपये की कीमत में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ये फोन शायद से आपको पाँच हजार रुपये तक मिल जाएगा। तो अगर आप सबसे सस्ता एंड्रॉइड फोन देख रहे हैं तो इसको आप ले सकते हैं, ठीक है, अपने प्राइस के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है आईफोन एस ई तैंतीस हजार रुपये में मिल जाता है। अभी के लिए इग्नोर कर दो, वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन नहीं है और रीसेल वैल्यू भी आपको कम मिलेगी। नेक्स्ट है रियलमी सी थ्री नौ हजार की कीमत में इग्नोर कर दो, इसकी प्राइस अब बढ़ा दी गई है। दिन में इसकी प्राइस सिर्फ आठ हजार रुपये रखी गई थी। ओप्पो ए फाइव एस नौ हजार की कीमत में, इसको भी आप स्किप कर दो। नेक्स्ट realme 7 सीरीज मिल जाती है, जिसमें कि realme 7 पंद्रह हजार रुपये की कीमत में मिलता है, जिस पर कि आप कोई भी प्राइस कट नहीं है। और वहीं realme 7 pro बीस हजार की कीमत में मिल जाता है, इस पर भी कोई प्राइस कट आपको तो नहीं मिलेगा, बट वहीं आपको इन पर कार्ड ऑफर वगैरह मिल जाएगा, जिस पर कि मैक्सिमम एक हजार रुपये तक का डिस्काउंट मिलेगा। फॉर that price ये फोन भी काफी अच्छा फोन है, तो इनको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है इन्फिनिक्स स्मार्ट फोर प्लस आठ हजार रुपये की कीमत में मिलता है। रियलमी सी ट्वेल्व नौ हजार की कीमत में मिलता है। दोनों ही फोन को आप इग्नोर कर तो बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है। नेक्स्ट मोटो ई सेवन प्लस साढ़े नौ हजार की कीमत में मिल जाता है, इसको आप इग्नोर कर दो। और रियलमी सी इलेवन साढ़े सात हजार की कीमत में मिलता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज में मिल जाएगा, तो इसको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है realme 7 आई बारह हजार रुपये की कीमत में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में ग्यारह हजार रुपये तक आपको मिल जाएगा। तो इस प्राइस में ये इतना कुछ खास फोन नहीं है, देख सकते हैं, बट वहीं इसमें भी सिर्फ आपको एच डी प्लस डिस्प्ले ही मिलेगी। नेक्स्ट है रियलमी नार्जो ट्वेंटी साढ़े दस हजार की कीमत में मिलता है, जिसमें कि कार्ड ऑफर लगाने के बाद में साढ़े नौ हजार रुपये की कीमत में आपको मिल जाएगा। तो इसको आप देख सकते हैं, छह हजार रुपये एम की बड़ी बैटरी मिलेगी आपको, हीलियो जी एट्टी फाइव चिपसेट मिलेगा, तो काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा इस फोन में। बट वहीं इसमें भी सिर्फ आपको एच डी प्लस डिस्प्ले ही मिलेगी, तो इसको भी आप देख सकते हैं। अगर आपको स्क्रीन से इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता तो आप इसको ले सकते हैं। नेक्स्ट इसी के साथ में नार्जो ट्वेंटी ए साढ़े आठ हज़ार रुपये में मिल जाता है। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में दस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, तो इस कीमत में ये भी एक अच्छा फोन है, इसको भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है इन्फिनिक्स स्मार्ट फोर, सात हज़ार की कीमत में स्किप कर दो। इसी के साथ में इन्फिनिक्स हॉट टेन साढ़े नौ हज़ार रुपये की कीमत में मिल जाता है। बैंक ऑफर के बाद में साढ़े आठ हज़ार रुपये तक आपको ये फोन मिल जाएगा, तो इस प्राइस में ये काफी अच्छा फोन है। इस बजट के अकॉर्डिंग इस पर आप गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं इसके बजट के according. Next Moto G nine power बारह हज़ार रुपये की कीमत में मिल जाता है, बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, इसको आप स्किप कर दो। नेक्स्ट पोको बाय टेक्नो दस हज़ार की कीमत में मिलता है, देख सकते हो अच्छे फीचर के साथ में आता है, ज़्यादा स्टोरेज वाला फोन चाहिए तो इस बजट में ये आप ले सकते हैं। नेक्स्ट इन्फिनिक्स जीरो एट आई सोलह हज़ार रुपये की कीमत में मिलता है, जिसकी प्राइस को अभी कुछ टाइम पहले इंक्रीज किया गया था। वहीं कार्ड ऑफर लगाने के बाद में पंद्रह हज़ार की कीमत में मिल जाएगा, तो इस प्राइस में अगर आपको बड़ी डिस्प्ले, ज़्यादा स्टोरेज वगैरह चाहिए तो इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है मोटो जी फाइव जी इक्कीस हज़ार रुपये में मिल जाता है, जो कि इस टाइम पर बिल्कुल भी वर्थ नहीं है, क्योंकि एक साल तक तो इंडिया में फाइव जी नहीं आने वाला। इसकी जगह पर आप Samsung M fifty one, Realme seven twenty pro वगैरह ले सकते हैं, वो काफ़ी अच्छे फोन है, क्योंकि जब तक फाइव जी नहीं आता तब तक इस रेंज में काफ़ी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन आपको मिल जाएंगे। Next Micromax in note one ग्यारह हज़ार की कीमत में मिलता है। बैंक ऑफर के बाद में ये फोन भी आपको दस हज़ार की कीमत में मिल जाएगा, तो इस प्राइस में ये काफ़ी बेहतरीन स्मार्टफोन है, इसको आप ले सकते हैं। माइक्रोमैक्स ने काफ़ी अच्छी शुरुआत की है, दस हज़ार की प्राइस में इस जैसा स्मार्टफोन आपको नहीं मिलने वाला। नेक्स्ट दोस्तों Realme X three super zoom चौबीस हज़ार की कीमत में मिलता है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग आप ना ले तो सही रहेगा, क्योंकि अभी कुछ टाइम बाद realme x seven series भी आने वाली है इंडिया में, जो कि इसी प्राइस के आसपास लॉन्च की जाएगी, जिसमें कि फाइव जी भी आपको मिलेगा, तो इसको आप स्किप कर दो। नेक्स्ट realme x three बाईस हज़ार रुपये मिल जाता है, स्किप कर दो। इसी के साथ में Realme X fifty pro five G पैंतीस हज़ार रुपये की कीमत में मिलेगा। कार्ड ऑफर लगाने के बाद में चौंतीस हज़ार रुपये तक आपको ये फोन मिल जाएगा। इस फोन में सभी फ्लैगशिप वाले फीचर मिल जाएंगे, तो इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों iPhone 11 Pro अस्सी हज़ार की कीमत में मिलता है, जिस कीमत में आपको आईफोन 12 मिल, मिल जाएगा, तो इस कीमत में आप इस फोन को बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि इंडिया में इस फोन की अभी भी काफी ज्यादा ओवर प्राइस में बेचा जा रहा है, तो इसको आप स्किप कर दो। नेक्स्ट है पिक्सल फोर ए बत्तीस हजार रुपए की कीमत में मिलता है। गूगल का फोन है, एंड्रॉइड एक्सपीरियंस आपको काफी कमाल का मिलेगा, camera one of the best मिलेगा, स्टोरेज भी ज्यादा मिल रही है, बट इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है। इसी के साथ में L G G eight X six plus one twenty eight G B अट्ठाईस हजार रुपये में मिल जाता है। दिवाली पर ये फोन बीस बाईस हजार रुपये तक मिल रहा था, तब तक तो ये फोन ठीक था, बट अभी के लिए आप इसको स्किप कर दो। नेक्स्ट R O G phone three पैंतालीस हजार रुपये की कीमत में मिलता है, जिस पर कि अभी पाँच हजार रुपये का प्राइस कट हुआ था। तो अगर आपको प्रो लेवल की गेमिंग करनी है और स्ट्रीमिंग वगैरह करनी है, सिक्सटी एफ पी एस पर भी स्ट्रीमिंग वगैरह करनी है, तो आप इस फोन को ले सकते हैं, बट वहीं ये एक फोर जी स्मार्टफोन है। नेक्स्ट इसी के साथ में आई क्यू थ्री तीस हजार रुपये रुपए का मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा फोन है इस बजट में। ये भी एक गेमिंग फोन है, इसको भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों प्रीमियम कैटेगरी की बात करें तो मोटोरोला रेजर फोल्डिंग फोन है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का मिल जाता है। Motorola Edge plus sixty five thousand rupees का मिलेगा। दोनों ही फोन बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, स्किप कर दो। नेक्स्ट एल जी वेलवेट और एल जी विंग, ये दोनों फोन काफी ज्यादा ओवर प्राइस है, सिर्फ डुअल स्क्रीन के लिए इतने ज्यादा पैसे वेस्ट करने बिल्कुल भी सही नहीं है। नेक्स्ट है Samsung S twenty plus, fifty thousand rupees का मिलता है, काफी जबरदस्त फोन है। अगर आप एक बेस्ट फ्लेक्सिबल फोन लेना चाहते हैं तो ये फोन काफी अच्छा रहेगा, इसको आप ले सकते हैं। Next Samsung Note ten plus fifty five thousand rupees का मिलता है, स्किप कर दो, इसकी जगह पर आप एस ट्वेंटी प्लस ले सकते हैं। नेक्स्ट है mi ten T सीरीज, पैंतीस हजार रुपये की कीमत में काफी बढ़िया फोन है, फाइव जी मिलेगा, डिस्प्ले, कैमरा, फास्ट चार्जिंग सब कुछ आपको काफी कमाल का मिलता है, तो इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है वीवो वी ट्वेंटी और वी ट्वेंटी प्रो, दोनों ही फोन काफी ज्यादा ओवर प्राइस है, तो इनको आप स्किप कर दो। नेक्स्ट अगर इसके नीचे देखें तो जितने भी फोन आपको नीचे दिख रहे हैं वो ज्यादातर पुराने और ऑफलाइन फोन है, जो कि आपको ऑफलाइन में मिल जाएंगे। इनको ऑनलाइन बेचा जा रहा है, जो कि बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, इन सबको आप स्किप कर दो। सो गाइस यहाँ पर मैंने काफी सारे स्मार्टफोन को आज की इस वीडियो में कवर किया है। आप बताओ कि आप कौन सा फोन लेने वाले हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी। वीडियो चली गई हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.